हमारा सिनेमा का दीवाना जोर जोर से गाए गाना जोर जोर से गाए गाना। हमारा।
So hello my dear friends, तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। तो अभी अभी आपने जो रील देखी फ्रेंड्स, आप भी चाहते होंगे कि मैं भी ऐसी रील बनाऊँ या मेरी भी ऐसी रील बना के मैं इंस्टाग्राम पर पोस्ट करूँ। तो फ्रेंड्स आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि मैं ये कैसे बनाऊँ, किस तरीके से बनाऊँ। तो फ्रेंड्स आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपके साथ खड़ा हूँ, आपके लिए हरदम आपके लिए वीडियो बना कर लाता रहता हूं ताकि आपके हर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। जी हाँ दोस्तों, तो आज की इस वीडियो हम यही बात करेंगे कि इस रील को आप कैसे बना सकते हैं। दोस्तों आपको इसमें बिल्कुल भी ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, आपको सिंपली से बस चार से पाँच फ़ोटो ऐड करने होंगे और आपकी रील बनकर तैयार हो जाएगी बिल्कुल मस्त और फैंटास्टिक तरीके से। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली से कुछ नहीं करना है, बस हमें सब्सक्राइब करके रखना है और बेल आइकन को प्रेस करके रखना है ताकि हमारी जो लेटेस्ट वीडियो आए वो आप तक फटाफट पहुँच जाए। और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप मूवीज़ देखना चाहते हैं, मूवीज़ के शौकीन हैं, वेब सीरीज़ के शौकीन हैं, तो टेलीग्राम चैनल के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि वहाँ पर भी आप हमारे चैनल के साथ एक्टिव रहें। तो फ्रेंड्स फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं आपको बता दूँ कि किस तरीके से आप इस रील को बना पाएंगे। तो फ्रेंड्स आपको सिंपली से कुछ नहीं करना है, जाना है गूगल पर। गूगल पर जाने से पहले आपको एक वीपीएन डाउनलोड करना होगा। वीपीएन डाउनलोड करके इसे इंस्टॉल करके वीपीएन से आपको कनेक्ट कर लेना। उसके बाद में आपको सिंपली से जाना है गूगल पर। गूगल पर जैसे आप चले जाते हैं, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है CapCut five by five template. जैसे आप इसको सर्च कर लेते हैं, फर्स्ट वेबसाइट आपको ओपन कर लेना है। ओपन इसको करते ही आपको थर्ड नंबर का जो टेम्पलेट मिल गा, मिलता है उसको आपको यूज़ टेम्पलेट ऑन कैपकट करना है। कैपकट एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा, इसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो फ्रेंड्स जैसे आप use template on CapCut पर टैप करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। उसके बाद में आपको सिंपली से कुछ नहीं करना है, यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर से आपको सिंपल से कुछ नहीं करना है, यहाँ पर से आपके अपने कुछ फ़ोटोज़ ऐड कर देने हैं। तो मैं फटाफट से यहाँ पर से पाँच फ़ोटो मेरे ऐड कर देता हूँ। पाँच फ़ोटो की में ज़रूरत पड़ती है, तो ये करने के बाद में इसमें मुझे प्रीव्यू करना होगा।
Your body, everybody.
preview करने के बाद में आप देख सकते हैं हमारी जो रील है वो बन चुकी है। तो आप इसे एक बार आप देख लीजिए।
Everybody.
So friends so friends तो हमारी जो रील है वो बनकर तैयार हो गई है। अभी आपको इसे इंस्टाग्राम पर लेके जाना है और जो आप सॉन्ग लगाना चाहते हैं, जैसे tinku jiya अभी जो ट्रेंडिंग में चल रहा है, वो सॉन्ग आप इसको एक्सपोर्ट करके वहाँ पर से लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने टेम्पलेट को बना करके, वीडियो को टेम्पलेट से बना करके अपनी अच्छी खासी रील बना सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए हमें बेल आइकन भी प्रेस करके रख लीजिएगा ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक फटाफट से पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।